देखो एबीबी शांजा टाटा स्काई चैनल नंबर 1929 ते भारत निरवाचन आयोग ने देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश समेट पांच राज्यों में विधान सभा चुनाओं की घोशना की है उत्तर प्रदेश पिछले पांचवर्शों के दोराएं प्रधान दान मंतरी मोदी जी के मार्क दर्सन में उनके पेना से बदला और बिकास की एक नई राह पर चला है नए भारत के नए उत्तर प्रदेश में लोक तंद्र का ये महापर्व का हम हिर्दे से स्वागत करते हैं 10 मार्च 2022 को जब उत्तरप्रदेश विधान सवाच चुनाओं के पेड़ाम आएंगे तो भारती जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ जनता जनारदन का स्रिवात प्राप्त करने में सफल होगी इसमें कोई संदे नहीं होना चाहिए हाँ करोना महमारी के दोरान सतरक्ता और साउधानी हम जरूर रखें सतरक्ता और साउधानी से सरकार ने डवल इंजन की सरकार ने पिसले पांच वर्स के दोरान प्रदेश की जनता के हितों के लिए उनके जीवन में प्रिषतन लाने केलिए गाउं गरीब किसान नौजवान महिलाएं और समाझ के प्रते एक तब्के के लिए उत्तरप्रदेस के समगर विकास के लिए उत्तरप्रदेस की बहत्रीन कानुन व्यवस्ता के लिए जो कुछ भी किया है इन सभी उपलब्धियों के आधार पर जनता जनारदन का असरीबाद एक बार फिर से भारतिय जनता पार्टी को प्राप्त होगा और प्रचंड बहुमत के साथ भारतिय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर पुना बनेगी यह मुझे पुरा विश्वास है पंजाब और पंजाबियत की परचाई अब देखें एबीपी सांझा टाटा स्काई चैनल नंबर 1929 पर एबीपी सांझा देखने के लिए अपने केबल आपरेटर से अभी संपर करें एबीपी सांझा जोश जज़बा जनूब